हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं कि आप अच्छे होंगे। I am Naveen, welcome to my YouTube channel basic maths on tips. और इस वीडियो में मैं करने वाला हूं class eighth NCERT book exercise 1.1 का क्वेश्चन नंबर 1। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, क्वेश्चन को हमें सॉल्व करना है एक अप्रोप्रिएट प्रॉपर्टी से और पता लगाना क्या होगा इसका आंसर। तो देखिए, इसमें मैं प्रॉपर्टी जो यूज़ करूंगा वो है distributive property. तो distributive property होती क्या है तो मैं आपको ये बता देता हूँ। देखिए, distributive property में क्या होता है कि a into में b plus सी अगर होता है तो हम a को b से मल्टीप्लाई करते हैं, फिर हम a को c से मल्टीप्लाई करते हैं, इस तरीके से। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारा जो इसमें टर्म जो है वो तीन है, एक टर्म हमारी ये है, एक टर्म ये है और एक ये है। तो यहाँ पर दोनों में देखें फर्स्ट और लास्ट टर्म में तो थ्री अपॉन फाइव जो है इसमें कॉमन मिल जाता है हमें। तो इसलिए क्योंकि मुझे जैसे कि इस फॉर्म में यहाँ लिखा हुआ है क्वेश्चन हमें a into b plus a into c इस फॉर्म में यहाँ लिखा हुआ है, तो मैं उसको इस फॉर्म में डालूंगा। तो इसमें से मुझे ए कॉमन लेना है जैसे कि, तो यहाँ पर मुझे थ्री अपॉन फाइव कॉमन मिलेगा एज अ ए, ठीक है। तो मैं उसको बाहर ले लूँगा। तो पहले मैं फर्स्ट और लास्ट टर्म को एक साथ लिख लेता हूँ। तो यानी कि मैं लिखूंगा इसको minus two by three multiply three upon five, फिर minus three upon five multiply one upon six, और जो ये फाइव बाई टू था ये मैं लास्ट में ले आता हूँ, यानी कि इस जगह पर फाइव अपॉन टू। अब देखिए यहाँ पर अगर देखें तो three upon five, three upon five दोनों में है, लेकिन मैं अभी भी कॉमन नहीं ले सकता क्योंकि यहाँ पर थ्री अपॉन फाइव प्लस का है जबकि यहाँ पर ये माइनस का है। तो इस वाले माइनस को मैं यहाँ शिफ्ट कर लेता हूँ ताकि ये दोनों प्लस के हो जाए। तब ऐसा मैं क्यों कर सकता हूँ, देखिए अगर मैं माइनस ए इंटू बी करूँ तो माइनस ए बी होगा इसका रिजल्ट, या फिर मैं ए इंटू में माइनस बी करूँ तब भी इसका रिजल्ट माइनस ए बी होगा। तो इसका मतलब ये कि अगर कोई माइनस का साइन मैं शिफ्ट कर दूं तो उसके रिजल्ट पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो इसीलिए मैं क्या करूंगा कि ये वाला माइनस इस पे शिफ्ट कर दूंगा। तो मैं इसको रीराइट कर लेता हूँ, minus two one three into में थ्री अपॉन फाइव, यहाँ पे ये प्लस का ले लिया मैंने, three upon five multiply minus one upon six plus five upon two. अब यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे पास ये जो है ये थ्री अपॉन फाइव कॉमन मिल जाता है, तो ये चीज़ जो है हमारे पास यहाँ कॉमन आ जाती है। तो यहाँ पे लिख लेंगे थ्री अपॉन फाइव मल्टीप्लाई, और यहाँ आ गया हमारे पास माइनस टू बाई थ्री ये जो बचा हुआ है, और इधर से माइनस वन अपॉन सिक्स, क्योंकि प्लस थ्री अपॉन फाइव जो है बाहर जा चुका है कॉमन, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे प्लस फाइव अपॉन टू जो ऊपर से उतार कर। अब आगे हम इसको सॉल्व कर लेते हैं इस तरीके से कि यहाँ पर थ्री अपॉन फाइव मैं एज इट इज लिख रहा हूँ और यहाँ एलसीएम लेकर मैं इसको सॉल्व कर लूँगा क्योंकि मेरे पास ये दोनों फ्रैक्शन है। तो थ्री और सिक्स का एलसीएम जो है वो यहाँ लिख लेता हूँ मैं, सिक्स आएगा। थ्री की टेबल में सिक्स जो है वो टू जा पे आएगा, तो टू को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू टू जा फोर। उसी तरह से सिक्स की टेबल में सिक्स वन जा पे आएगा, वन को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ आएगा वन और प्लस फाइव अपॉन टू। उसके बाद थ्री अपॉन फाइव मल्टीप्लाई, ये माइनस माइनस होता है प्लस, प्लस होकर बन जाता है ये माइनस फाइव और अपॉन में है सिक्स और प्लस फाइव बाय टू। अब देखिए इस फाइव से ये माइनस फाइव जो है कट जाता है वन जा पे और थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, इस तरह से। अब जो हमारे पास बचता है वो बचता है minus one by two plus five by two. तो देखिए ये दोनों इसमें डिनोमिनेटर जो है वो सेम है। जब डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो हम इसको सीधा लिख सकते हैं यहाँ पर, और ये दोनों जो न्यूमरेटर है वो यहाँ लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ प्लस माइनस माइनस, यहाँ फोर अपॉन टू, यानी कि टू वन जा टू, टू टू जा फोर। तो इसका जो राइट आंसर आ जाता है वो आ जाता है टू। तो आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। तो अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन में, इसमें भी हमारे पास तीन टर्म है, एक ये है हमारे पास, एक ये है और एक ये है। अगर हम यहाँ देखें तो फर्स्ट और लास्ट टर्म में हमारे पास टू अपॉन फाइव जो है कॉमन मिलेगा, तो हमें इस वाली टर्म को लास्ट में ले जाना है। तो यहाँ मैं सॉल्व भी कर सकता हूँ पहले इसको, तो यहाँ मैं लिखूंगा थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स। तो यहाँ पर जब मैं दोबारा से इसको रिराइट कर लेता हूँ, two upon five multiply minus three upon seven. अब ये वाली टर्म मैं इधर लिख रहा हूँ one upon fourteen multiply two upon five, और जो इसका रिजल्ट होगा ये वन वन जा वन, ये माइनस वन हो गया और यहाँ टू टू जा फोर हो गया। ये पूरा का पूरा जो पोर्शन है मैं इसको इधर लेकर आया हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो अब उसके बाद देखिए यहाँ पर देखें तो हम distributive property का यूज कर सकते हैं इजिली। हमारे पास क्वेश्चन जो है वो इस फॉर्म में है, A into B plus A into C. तो हम यहाँ से ए कॉमन ले लेंगे और बी प्लस सी को ब्रैकेट पे रखेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो टू अपॉन फाइव मल्टीप्लाई और यहाँ पर टू अपॉन फाइव मल्टीप्लाई ये कॉमन आ जाएगा। यहाँ पर हम लिखेंगे टू अपॉन फाइव मल्टीप्लाई, अब ब्रैकेट में हम लिखेंगे थ्री अपॉन सेवन बचा यहाँ से और इधर से बचा प्लस वन अपॉन फोर्टीन और यहाँ पर माइनस वन अपॉन फोर बाहर है। अब देखिए उसके बाद टू अपॉन फाइव मल्टीप्लाई, अब यहाँ पर हम एलसीएम ले लेंगे, सेवन और फोर्टीन का एलसीएम फोर्टीन आएगा, ठीक है। अब सेवन के टेबल में फोर्टीन जो है टू जा पे आएगा, टू को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे टू थ्री जा सिक्स। उसी तरह से फोर्टीन के टेबल में फोर्टीन जो है वन जा पे आएगा, वन को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ one minus one upon four, यहाँ पे टू अपॉन फाइव मल्टीप्लाई, यहाँ प्लस माइनस माइनस होंगे तो सिक्स में से वन गए फाइव और निशान बड़ी संख्या का अपॉन में फोर्टीन और यहाँ माइनस वन बाई फोर। अब उसके बाद हम इसको आगे सॉल्व करते हैं तो फाइव से हम ये काट देते हैं माइनस वन पे और टू वन जा टू, टू सेवन जा फोर्टीन। तो इस तरह से हमारे पास जो बनता है वो बनता है minus one upon seven minus one upon four. और इस फ्रैक्शन को हम सॉल्व कर लेंगे, जैसे कि हम फ्रैक्शन को सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर सेवन और फोर की जो एलसीएम होगा वो होगा ट्वेंटी एट और सेवन की फोर टेबल में ट्वेंटी एट जो है फोर पे आएगा, फोर को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर। उसी तरह से फोर की टेबल में ट्वेंटी एट जो है वो सेवन जब पे आएगा, सेवन को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस सेवन हो जाएगा, माइनस माइनस होता है प्लस, तो प्लस करके आ जाएगा इलेवन, सेवन प्लस फोर और निशान बड़ी संख्या का अपॉन में ट्वेंटी एट। तो ये इसका रिजल्ट है। तो आशा करता हूँ कि आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा दोनों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए क्वेश्चंस लेकर, तब तक आप प्रैक्टिस कीजिए। Good bye.